बिस्मिल्य रह्मारी रहीम असलाम लेकुम स्टूडेंट्स आज के अंदर हम लोग अपना प्रिवेस लेट्चर को ही कंट्यून्यू करते हुए कुछ टाइप्स को पढ़ेंगे फिजिकल इनकंपेट्बैलिटी की लेकिन इसके साथ ही हम आज आउनलाइन टेस्ट हुआ था फार्मस्टिक्स का उसकी डिसकेशन भी करेंगे तो आईए आज हम पहले फिजिकल इनकंपेट्बैलिटी के रुपी प्रिवेस लेचर में हम लोगों यह पढ़ाता कि कुछ फिजिकल इनकंपेट्बैलिटी होती हैं जो के कलर में और मार्फोलोजिकली चैन्जिस लिए आती हैं दो यह दो से जादा कंपोनेंट्स या सबस्टेंस एक दूसे साथ इंट्रियक्ट करते हैं फार्मसेटिकल प् इंग्रीडी तस य taken लिए- paints इंग्रेट्फ कैं ग्रीडियंट्स के मिक्सचर और सम्ट्सॉलीड जाइन नहीं हैं हुआधे नहीं से जाता है मिक्स बनाना चाहरा है जो कि पाउडर फॉर्म में बनाना चाहरा है जब उन्हें मिक्स किया जाए तो लिक्विट फॉर्म के अंदर तो इस तरह का प्रॉब्लम अगर देखने में आए तो हम उसको रिजॉल्फ कर सकते हैं अब्सॉर्बंट डालकर या मेगनेशिम काबोनेट डाल कर ताके वह एक्स्टा जो मॉस्चर है उसे अब्सॉर्ब कर लें अपने अंदर अधरवाइस प्रोडेक्ट जो है फिजिकल इंकमपेट बैरेटी का शिकार हो जाएगी अंडिजारेबल चेंज देखने में आएगा क्योंकि हमें पाउडर फॉर्म में जो है प्रोडेक्ट इस तरह को कोई सॉल्वेंट प्रिस्क्राइब कर दिया है जो इनकमपेटीबल है किसी भी ड्रॉक सबस्टेंस के साथ यहां वह प्रॉब्लम देखने में आ सकती है लाइक सम्टाइम्स प्रिस्टिशन में प्रिस्ट्राइब इंक्रेक्ट सॉल्वेंट तो डिजोव दा इ वह सॉल्वेंट जो उसने साथ लेन को कहा है वो सही तरह डिजोर्व नहीं कर पा भी पढ़ाता पहले हम इस बात को डिसक्स करते हैं रेजन्स जो हैं वो पानी में हल नहीं होती बहुत कम हल हैं तो हम अगर रिप्लेस कर देंगे इसको अलकोहल के साथ तो वो फिर इसली डिजॉल्व हो जाएंगी लेकिन अगर कोई फिजिशन कहता है कि आपने एक सलूशन बनाना है और उसके अंदर रेजन्स भी मौजूद है और वो वाटर में आप डिजॉल्व करें लागि हैं रेजन्स टर्पिंटिंग की एक्जंपल देगी है तो वो प्रिसक्राइबिंग रॉंग होगी और वहां पर इनकमपैटबिल के हिसाप से होगी इसी तरह जैलेटेनाइजेशन भी होती है जैलेटेनाइजेशन वर्ड से जाहिरे जल बनने का अमल को जैलेटेनाइजेशन कहेंगे तो सुलूशन में फॉर्मा जैल सुलूशन अगर कोई चीज एड़ की आपस के अंदर और उसके एड उस सबस्टेंस क होनी कि वजada से जैली लाइक सबस्टेंस बन गिया जैली समें देखी थीक फोर्मा नहीं होती है म्तिए ठीक फूर्म के अंदर उती है तो सलूशन में फॉर्मा जैल अकर सूरुशन जैल फोर्म में बन रहा है which certain substance are added into it अगर उसमें कुछ substance आपने डाले है when certain substance are added into it और वो एक jelly form consistency में आ गया है liquid form में नहीं रहा बलकि गाड़ापन आ गया है उसके अंदर तो हम कहेंगे इस अमल को gelatinization लेकिन क्योंकि हमें liquid solution form के अंदर चाहिए थी वह product और वह थिक हो चुकिए jelly form के अंदर तो एक undesirable effect होगा और इसको physical incompatibility में रहेंगे क्योंकि वह physically change हुई है अब यहां पर फिनोल कॉलिडोन एंड हम अगर इसका solution बनाएं तो होगा क्या कि कॉलिडोन की वज़ा से उसके thickness में इजाफा होगा और इसी तरह कि जैली जैलिटन लाइक जैली like appearance show करेगा तो एक solution तो नहीं हुआ ना solution के तो homogeneous mixture बनता है homogeneous mixture बनता लेकिन यहां पर जैली लाइक कंसिस्टेंश तो फिजीकली तो पर इसे undesirable product पे चेंज कर रही है तो यह एक physical incompatibility है जिसका हम इसी तरह अन प्लेटेबिलिटी भी बाज देखने में आ जाती है इन इस टाइप आफ इनकमपैटिबिलिटी अपर इस तरह कोई चेंजिंग देखने में आ रही है आप उसे इतना सही तरीके से खा नहीं पा रहे हो जैसे आइरन अमोनियम सिट्रेट वाटर सिंपल सीरप और काप इसका स्लूशन मनाने जा रहे है तो प्रॉब्लम क्या स्लूशन विल हाव अन प्लेटेबल टेस्ट इसका जाइका इस तरह का बनेगा कि आप उसे निगल नहीं पाऊंगा जाइका ही तो प्लेवर उसका अच्छा हो जाएका या अलग्सर कर दो यह भी फ्लैवर के लिए इस तामाल हो रहा होता है अगर ये तो चैड़ी फ्लैवर डाल गजर डाल दें तो क्या होगा थोड़़ से टैस्ट फ्रेग्नेंस अच्छी होगी तो इसलेंट इसे ले सकीगा खा उसे इस्तामाल कर सकेगा वह प्लेटेबिल बन जाएगी वह इसकाबिल बन जाएगी कि वह से निगल ले वह से खा ले तो एक कुछ इंकमपेटबैलिटी इस जो फीजिकल इंकमपेटबैलिटी जिसमें यह तो अपैरेंस तब्दील हो जाती है प्रोड़क्ट की दिखने में जैसे संवीलिजैने सलूशन से वह जैलिफर में तब्दील हो गया या फिर क्या होगा उसकी मलव्र लेट प्रासिपिटेट बन जाते यह अन्प्लेटेबिल प्रोडेंड मैं यह तोपिक क्योंकि हमने प्री पर्मस टिक का पेपर मैं आपको 15 15 मार्क्स के ही आपको जो है शोट क्वेस्चन्स दिये गयते हैं हर सवाल का पांच नंबर के मैंने आप लोगों को तीन सवाल दिये थे यहां पर कुछ एमसी क्यूस कंसेप्चुल भी थे जिसको देने का मकसद यह था ताकि यह पता लग सके कि क्या आप समझके भी पढ़ें या नहीं और कुछ ऐसे थे जो कि आपकी यह शो कर रहे थे कि आपने बुक में से उसे डिटेल स्टडी किया है या नहीं किया उसे जो हम कर रहें लेट्चर आप डेली सुन रहे हैं क्या वह आप रोजाना के रोजाना काम कर भी रहें या नहीं देखें यहां पर जैसे के दिखाया गया है फस्ट एमसी क्यूस एक्टिव फार्मसुटिकल इंग्रीडियंट प्लस एक्सपियंट राइट मैंने कहा था था एक्टिव फार्मसुटिकल इंग्रीडियंट प्लस एक्सपियंट दोनों के मिलने से बन जाती है डोजिज फॉर्म के ड्रग है और उसके साथ कुछ एडिशनल जो हैं सबस्टेंस भी एड़ किये जाते हैं जिने हम एडिटिव यह एक्सपियंट कहते हैं और उन दोने की म करेंगे जैसे कि हम लोगों निभी थी चैनलिक हिता है इसी तरह हमidoismo भीटाल के बैल सु로 है थीज अदानिम एभीन डे डेन रॉपर आट्री बैसे फिर इस पर रही जाता है है इसके जैनलिक नयम sayam exist auch chemical आई असीन सेली स infect तो ब्रेइं नयम आपर को रहुड होक है OTC drugs also known as OTC drugs over the counter drug को कहते हैं over the counter drug जिसको लेने के लिए इस खरीदने के लिए या सेल करने के लिए prescription की जरूरत नहीं पड़ती है उसको हम कहेंगे over the counter drug तो over the counter drug इसका option सही होगा या फिर अगर इसकी अंदर mention हो कहीं पे भी non-prescription drugs को prescription की जरूरत नहीं पड़ती तो non-prescription drugs तो non-prescription drugs वाला option सही है यहां पर कि अगर over the counter drug होता तो वो भी सही था non-prescription drugs यहां पर मुझूद है जबकि prescription drugs तो POM वाली है prescription drugs जो है prescription only medicine में जो हमने पढ़ी थी POM वो है जबकि यहां पर option A correct होगा Book of Healing also known as Book of Healing किताब Al-Shifa की को हम Book of Healing कहते हैं Book of Healing हम किताब Al-Shifa को कहते हैं यह हमने Scientist वाले चेप्टर में पढ़ा था अबू अली इबन सीना ने इसको लिखा था किताब Al-Shifa जिसको Book of Healing भी कहा जाता है इसके बाद आजाते हैं हम 5 के उपर Proper Storage, Filling, Ceiling, Supply of Drugs is Various Hospital Department और Function of Hospital Department का वर्ड भी है क्वेस्टन में तो आप इसली लिख सकते थे कि Hospital Pharmacy भी ओप्शन सही है Acetyl Salicylic Acid is Acetyl Salicylic Acid API है यानि कि Active Pharmaceutical Ingredient है Discover New and Save Drugs is Function of यह Function Industrial Pharmacy का होता है कि New Drugs को Discover करते हैं और पहले से Drugs को मज़ीद इनोवेट करते हैं Organized Health Camp and Seminars Community Pharmacy का हमने गौल पढ़ाता है Community Pharmacy, Community Pharmacy जो कि Community को सर्फ कर रही होती है उसी का एक काम यह भी है कि वो Organized करती है Camp और Seminars ताके Awareness दे सके Community को Aquarigia is a great discovery of Jaurabir बिन हयान Jaurabir बिन हयान ने Aquarigia बनाया था जिसके मैंने आपको बताया था कि Jaurabir बिन हयान फादर आफ जो है Chemistry भी कहला रहे होते हैं और इसके इलावा इनके एकवरीजिया बनाना बगत बड़ी development है To dissolve the gold Nitric Acid and Hydrochloric Acids के मिलने से इनने एकवरीजिया बनाया और इसके खासे दिया थी कि गोल्ड को dissolve कर लेता था अपने अंदर फिर इस डिसमीन यहाँ पर एप्शन सही होगा Al-Qandhi was first person Who use food therapy for treatment of psychological problem आप हमेशा question को attempt करने से पहले किसी भी option को आप question लाजमी धिहान से पढ़ें देखें यहाँ पर food लिखाव है music नहीं जबकि उन्होंने music पे काम किया था उन्हें वो first person थे जिन्होंने music को यूज़ किया था treatment of psychological problem के लिए यहाँ पे लिखाव है food तो it's mean यह फाल्स है ड्रग डेटा साइन्थी साइस बाई यूज़िंग कमबाइंड सोर्स ओफ नेच्रल एंड साइन्थेटिक नोन अज़ अज़ सेमे साइन्थेटिक यह आपकी bookie as it is line थी अगर आपने book में से पढ़ी हो यह आपने लेच्चर भी सुना तो लेच्र में भी यह मुझूद थी कि ड्रग डेटा साइन्थी साइस पर यूज़िंग कमबाइंड सोर्स के जिसमें नेच्रल एंड साइन्थेटिक विए दोनों तरह के सोर्स जे सवाल हूं तो हम उने सेमे साइन्थाटिक सोर्स कहता है तो इट्समें यहाँ पे a इंड ओप्शन सही होगा मिंद के सी ट्वैल्फ का है डेश और अफ्टव फॉरमेसी तमाम के समाम यह फॉर्मेसी क्या जाते हैं और देखिए यह थोड़ा सा धिहान से पेपर करते तो आप यह दोनों ऑप्शन इजी लिए इसक्रेक्ट कर सकते हैं 12 और 5 यहीं फ्σι drowns को उप्शन में दिया गया था व्युद्ट क्सवूर्स से हासिल की जाती है तो प्लांट सौर्स आधिमल सौर्स माईक्रोडी। सौर्स या फी नन राइट तो डिजॉक्षन जैसा कि यहां पे है डिजॉक्षन तो मैंने आपको बताया था कि डिजॉक्षन के लीव्स होते हैं राइट जो कि अप्टेंड के जाते हैं डिजिटलस लेने टीन प्लांट से तो इट्स मीन लीव्स हैं तो यह प्लांट सोर से हासिल हुई है तो यहां पे प्लांट ऑप्शन सही होगा ड्रग्स डिर डॉन्ट रिक्वाइड डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन इस नोन ऐस जैसे कि मैं आपको बताया वो दवाई जिसके में प्रिस्क्रिप्शन की ज़रुत नहीं पड़ती खरीदने या सेल करने के लिए तो उसको हम ओटीसी ड्रग कह प्रिस्क्रिप्शन के मुझूद है तो यहां पर उप्शन एक क्राक्टो का प्रिसर्वेटिव और एक्जेंपल ओफ देखें प्रिसर्वेटिव जब हम डोजिज फॉर्म का जिकर करें तो हमने कहा था एक्सिपियंट्स एंड एपी आई दोनों के मिलने से डोजिज फॉ यहां फिर एक्सिपियंट्स होते हैं तो बी एंड सी बहुत ऑप्शन इट्स करेक्ट कि एक्टिव इंग्रीज ने फर्मकोलोजिकली एक्टिव होता है वो बॉडि में ट्रीट्मेंट के काम आ रहा होता है जबकि और जो चीज़ें भी डाले जाएंगी वहां तो Community pharmacy फॉरमसी ठीक है पहले definition लिक अई थी forms Casey की उसके बाद Community div sory के बारे में लिखना था कम्यूटिक फॉरमसी ने अबस theory कम्यूंट के से कंद्य ने अपने Community फॉरमसी की further जो हमने retail 깃ल,nt in wholesale philosophy भी लिखनी थी but small scale part and large scale पसी यो बहइं प्सक्री दिए है आपने OTC and POM तो यहां पर differentiate का वर्ड आया है it's mean आप difference बताओगे points कर में पहले आप जो है column बनाओगे दम्यान में लाइन लिखकर फिर line लगाकर left एक साइट पर OTC लिखोगे दूसरे साइट पर POM लिखोगे फिर आप कि नहीं नहीं लिखना था जुन्होंने भी नोट लिखा उनके नंबर माइनस किए गया क्योंकि नोट मेंशन नहीं है differentiate मेंशन है define pharmaceutics and write a note on Javid bin Hayyan यहां पर pharmaceutics की definition थी और Javid bin Hayyan पर नोट था उनके जो contribution है pharmacy के अंदर वो आपने यहां बें मेंशन करनी थी तो यह था आपका पेपर इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं था कुछ सवाल ऐसे थे जो कि conceptual थे और कुछ सवाल ऐसे थे जो कि लेच्चर के अंदर आपको बार बार repeat करवाए गए थे जन्होंने भी लेच्चर score से सुने हैं वह इसी लोन ने पेपर सॉल्फ किया लेकिन पेपर को सॉल्फ करते हुए कुछ parameters को अपने mind में हमेशा रखा किए कि question को पहले हमेशा mcqs को choose करने से पहले option को question की statement को दिहान से पढ़ा करें दूसरी बात यह कि जब आप जिसना online अभी पेपर सेल रहे हैं तो यह test जो भी हो आप उसके अंदर सिर्फ correct आंसर की option में उसका alphabet लिखोगे पूरा आपको statement लिखने की जरूरत नहीं है अगर यहां पर लिखा हुए कि drugs they don't require doctor prescription is known as option A OTC option B OTO option CPOM M तो आपने सिर्फ A लिखना है कि A just पूरा आपको लिखने की जरूरत नहीं OTC बस A option सही है इसी तरह active ingredient additives excipient A D option B and C बहुत तो आप यहां पर just जो आपको option सही लग रहा है आप B लिख दो C आपको सही लग रहा है C लिख दो D आपको सही लिख रहा है तो आप D लिख दो लेकिन आपको पूरी-पूरी statement लिखने की जरूरत नहीं है इससे जो है कोई फाइदा नहीं होता बलकि बास दफ़ा क्या होता है कि आपने option में alphabet दूसरा लिखा होता और statement बुक्सरी लिख होती है और दूसरा cutting नहीं किया करें paper में वो गल्त consider होता है MCQ में खास तो पर तो इन तमाम चीज़ों को अपने धिहान में रखिएगा नेक्स टाइम में आपके काम आएंगी जो यहनके new students हैं उनके लिए तो क्यूंके पहला टेस्ट था यह फार्मासोटिक्स का तो उनको थोड़ा सी लिनियंसी दी गई लेकिन जो old student हैं वो बढ़ाए महरबानी आप पहले question को पढ़ लिया करें उसके बास solve किया करें अगर आप community pharmacy की जगा community pharmacy clinical pharmacy जब हॉस्पिटल pharmacy को लिख रहे होंगे तो यह लेकिन आपको कोई number नहीं मिलेगा अगर आपको लिखने को दिया जाए जाबिर बिन हयान पे note और आप लिख रहे हो अल्राजी पे note तो फिर उस पे तो number नहीं बनते चाहे आपने accurate ही क्यों न लिखाओ तो हमेशे इन बातों का ख्याल रखें